आज की क्लास का इंसानियत का ज्ञान यह है, कर्म ना करना भी कर्म है। मतलब भैया यहां पर मैं अपना 200% दे रहा हूं, ये मेरा कर्म है। बहुत सारे बच्चे होंगे जो पढ़ रहे होंगे, ये उनका कर्म है। लेकिन भैया कुछ ऐसे भी तो बच्चे होंगे जो पढ़ाई नहीं करते हैं, जो पढ़ाई नहीं करते हैं वो भी एक कर्म कर रहे हैं, ना पढ़ने का कर्म। और कर्म यानी जो कर्मा है वो हमेशा कुछ ना कुछ रिजल्ट या आउटपुट लेकर आता है। अगर आप मेहनत कर रहे हो, मेहनत करने का आपने कर्मा किया है तो आपको उसका एक अच्छा बेनिफिट मिलेगा। आपको उम्मीद नहीं रखनी है, बट आप देखना ये चीज होती है संसार में। तो जो आप कर्मा करेंगे वो बेसिकली आपको आउटपुट लाइफ में मिलेगा। अगर कोई इंसान नहीं पढ़ रहा है, मस्ती कर रहा है, सो रहा है, चैट कर रहा है, ये उसका कर्म है, उसका रिजल्ट उसको डेफिनेटली मिलेगा। ठीक है, जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान। यह है गीता का ज्ञान, यह है गीता का ज्ञान। तो ये कर्म जैसा करोगे फल वैसा ही मिलता है। इसीलिए मैंने लिखा कर्म नहीं करना भी एक कर्म है। एक बच्चे ने मुझसे पूछा था कि अगर मैं नहीं पढ़ूं तो यानी मैं कर्म ही नहीं कर रहा, तो फिर मेरे को रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैंने कहा भाई तू नहीं पढ़ रहा तो इसका मतलब तू कर्म, तब भी वो कर्म है। जो पढ़ रहा है वो भी कर्म है, जो नहीं पढ़ रहा तो उस समय कुछ ना कुछ कर रहा होगा, तो यानी वो भी कुछ कर्म कर रहा है। मैं पढ़ा रहा हूं तो ये मेरा कर्मा है, अच्छा पढ़ाऊंगा तो आगे जाऊंगा, नहीं पढ़ाऊंगा तो पीछे आऊंगा। तुम अच्छे से पढ़ोगे तो आगे जाओगे, नहीं पढ़ोगे तो पीछे आओगे। जो अच्छे से नहीं पढ़ेगा वो ऑब्वियसली पीछे आएगा। तो क्या है, ये सब कर्मा है। तो बस ईमानदार रहो यार। मैं हमेशा ही कहता हूं प्लीज बी ऑनेस्ट यार। मैं आपको।